Welcome to AKC TECHNICAL CLASSES. दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको हम Energy Conservation का चैप्टर नंबर सेकंड स्टार्ट करेंगे। इसके पहले आपको हम बता दें चैप्टर फर्स्ट का टोटल जितना भी टॉपिक था आपके सेमेस्टर एग्जाम में, जितना भी सिलेबस में था आपके Energy Conservation में, वो सब हमने पूरा कवर कर दिया है। सो आप लोग जाके प्लेलिस्ट ओपन कर लीजिएगा Energy Conservation का, वहाँ से अपने सभी टॉपिक को आसानी से नोट डाउन करके आप लोग खुद से अपना नोट्स कंप्लीट कर लीजिएगा। आज की इस वीडियो में हम आपको चैप्टर सेकंड का स्टार्ट करेंगे, जो कि आपका कोई एक्ट है 2001 एक्ट के नाम से है, जिसका नाम है आपको यहाँ बताते हैं Energy Conservation Act 2001। ये बता दें डिप्लोमा के सभी ब्रांच के स्टूडेंट के लिए कॉमन सब्जेक्ट है, आपको पता ही होगा, शायद सिविल, सिविल में नहीं सभी ब्रांच में ये सब्जेक्ट है, सभी ब्रांच में। तो सभी स्टूडेंट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है, आप लोग आसानी से अपने नोट्स को भी कंप्लीट कर सकते हैं। Second chapter Energy Conservation Act 2001 है, 2001 का ये एनर्जी एक्ट जो आया था उसके बारे में डिस्कस किया जाएगा। चैप्टर सेकंड का यह पार्ट फर्स्ट है, दो तीन वीडियो इस चैप्टर की बनाए जाएंगे जिसमें आपका पूरा चैप्टर कवर हो जाएगा। आपको हम सिलेबस जो है टॉपिक वाइज पढ़ा रहे हैं, जिसे देख के आप अपने आसानी से नोट्स भी कंप्लीट कर सकते हैं। अगर आप नोट्स बनाते हैं तो एग्जाम के लिए बहुत ही बेनिफिट होगा, एग्जाम की दृष्टि से आप लोग बहुत आगे जाएंगे और बहुत अधिक नंबर भी आप लोग पा सकते हैं। चलिए हम देखते हैं chapter number second. Chapter number second में देखिए Energy Conservation and EC act 2001 part first है आपका। इसमें सबसे पहला टॉपिक आपका है Energy Management. क्या है आपका? Energy Management अर्थात ऊर्जा प्रबंधन। सबसे पहले इसके बारे में देखेंगे कि ऊर्जा प्रबंधन की आवश्यकता हमें क्यों पड़ी, ऊर्जा प्रबंधन आखिर होता क्या है। जैसे कि हो ये क्या है, ऊर्जा प्रबंधन का मतलब होता है कि ऊर्जा का मैक्सिमम यूज करके उसको यूटिलाइज करना। अब आजकल होता क्या है, आप अपने घरों में जो आपके घर में बल्ब वगैरह जलते रहते हैं, आप उसको खुला छोड़ के छोड़ देते हैं तो एनर्जी और लॉसेस होती है, उसका यूज कीजिए। अब मान लीजिए अंधेरा है तब जलाइए, उसमें पढ़िए बैठ के। तो इन्हीं सब लक्ष्यों को देखते हुए Energy Management का उत्पादन किया गया। इसके अंतर्गत होता क्या है, जैसे कि मान लीजिए आप कोई भी काम करने जाते हैं तो ऐसा तो है नहीं कि आप हंड्रेड परसेंट उस काम को देते हैं, हंड्रेड परसेंट तो आप देते नहीं हैं। जिस प्रकार से कोई भी चीज़ आइडियल नहीं होती उसी प्रकार एनर्जी भी आइडियल नहीं है। अब अगर हंड्रेड परसेंट आपको किसी भी चीज़ की एफिशिएंसी मिलने लगे तो एक तरह से पूरा समाज ही बदल जाएगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। कुछ न कुछ अराजक तत्व या कुछ न कुछ लॉसेस आपकी होती रहती हैं। तो ऐसे ही Energy Management का भी कॉन्सेप्ट है। इसके अंतर्गत क्या होता है आपको हम बताते हैं। यहाँ पे नीचे देखिए आपका लिखा गया है Energy Management का तात्पर्य वस्तुओं का उत्पादन करना और कम से कम लागत और कम से कम पर्यावरणीय प्रभाव वाली सेवाएं प्रदान करना है। तो आपको समझ में आया होगा कि Energy Management आपका क्या होता है। Energy Management का सिंपल मैटर आपका यही होता है कि जो कुछ भी हम यूज करें उसका कम से कम, जो कुछ भी हमारा यूज हो एनर्जी का, उसका हम उसको एकदम कम से कम रेट पे उसको हम खरीदें और उसका अधिक से अधिक हम यूज कर सकें। ये आपका Energy Management का कॉन्सेप्ट होता है। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं Energy Management का तात्पर्य वस्तुओं का उत्पादन करना और कम से कम लागत और कम से कम पर्यावरणीय प्रभाव वाली सेवाएं प्रदान करना है। देखिए हो ये क्या गया है कि Energy Management के अंतर्गत हम ये देखते हैं जैसे कि आजकल वायुमंडल में अनेक प्रकार की गैसों का विसरण होता रहता है, ओके, तो होता रहता है तो सब हमारे पर्यावरण को प्रदूषित करती जा रही हैं और उन सबको हमें कम करना है। इसीलिए एनर्जी का अनावश्यक इधर उधर निराकरण ना हो, उसका हम कहीं ना कहीं यूटिलाइज करें, उसके लिए Energy Management की आवश्यकता पड़ी थी और यही कॉन्सेप्ट है आपका Energy Management का। ठीक है, अब यहाँ पे इसके कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं, इसको देखते हैं। ऑब्जेक्टिव इसके क्या क्या है। देखिए सबसे पहले Energy Management का जो मेन उद्देश्य था वो ये था कि पर्यावरणीय प्रभाव को कम करना, जो भी पर्यावरण में अनेक प्रकार के दुष्प्रभाव हो रहे हैं उसको कम करना इसका मेन लक्ष्य था। इसका सेकंड था कि लोगों के मांग के अनुसार लघु, मध्यम और लंबे समय की योजना बनाना। ये सब Energy Management की वजह से सफल हो पाया था कि हम छोटे, बड़े या बहुत बड़े धंधे को स्टार्ट करें और उसमें एनर्जी की किस प्रकार से हम स्टोरिंग करेंगे, किस प्रकार से उसका हम यूज करेंगे, यूटिलाइज कैसे करेंगे, इन सब का मैटर जो था वो Energy Management का ऑब्जेक्टिव के अंतर्गत आता था। इसके बाद थर्ड पॉइंट इसमें यह कहता था किसी भी प्रोडक्ट के प्रोडक्शन व क्वालिटी को प्रभावित किए बिना एनर्जी कॉस्ट को कम करना। मान लीजिए आप कोई प्रोडक्ट बना रहे हैं उसका प्राइस दस रुपये है, मान लीजिए आप कोई भी प्रोडक्ट बना रहे हैं उसका प्राइस कितना है, दस रुपये है, ठीक है। तो हम Energy Management के माध्यम से उसको ऐसा करते थे कि जो दस रुपये में हमें प्रोडक्ट मिल रहा है उसमें हम थोड़ा सा कुछ ऐसा मॉडिफाई कर दें कि वह थोड़ा कम एनर्जी लें और हमें जितना भी काम पहले दे रहा था उतना ही काम अब भी दे। तो इसके माध्यम से हम एनर्जी कॉस्ट को कम कर सकते हैं। ठीक है, ये हो गया क्या, ये हो गया आपका Energy Management और Energy Management का ऑब्जेक्टिव। चैप्टर सेकंड में ये सब आपको पढ़ना है, Energy Conservation and EC act 2001 के अंतर्गत ये सब आपके सिलेबस में है, इन सबको आपको पढ़ना पड़ेगा और पूछा जो जाएगा वो सब आपको हम बताते हुए आगे चलेंगे। इस प्रकार से आपका Energy Management हो गया और objective of Energy Management भी यहाँ पे कंप्लीट होता है। इसके बाद जो आपका सेकंड टॉपिक है, इसमें सेकंड टॉपिक इसमें है responsibilities of responsibilities of energy manager. ये तो नहीं है, ये तो सिलेबस में आपके पढ़ना ही है। इसके साथ ही साथ इसमें आपका और दिया है ऊपर energy policy and objectives. Energy policy and objectives मतलब जो कुछ भी ऊर्जा नीति है, एनर्जी पॉलिसी का मतलब होता है ऊर्जा नीतियाँ कौन कौन सी हैं और इसके क्या क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं, इसको देखते हैं। अब हम आपको बताते हैं जो आपका एनर्जी पॉलिसी होता है। एनर्जी पॉलिसी मतलब होता है, हिंदी में जो स्टूडेंट जानना चाहते हैं उसका मतलब होता है ऊर्जा नीति।
तो देखिए जो एनर्जी पॉलिसी था इसका मेन काम ये था, जो भी आपके मैनेजर रहें, मान लीजिए ऐसा तो है नहीं आप लोग कहीं जाते हैं किसी फैक्ट्री में तो वहाँ मैनेजर न रहें, तो जितने भी मैनेजर रहते हैं इनको गाइड करने का काम जो करती थी वो करती थी कौन, एनर्जी पॉलिसी। अब गाइड करने का मतलब यहाँ पे क्या होता है, मैनेजर को क्यों गाइड करेंगे? तो देखिए ऐसा तो है नहीं मैनेजर ही सबसे बड़ा होता है, उससे बड़े भी अधिकारी बैठे रहते हैं केबिन में, तो वो Energy Manager जो होता है उसको गाइड करते हैं, Energy Manager को गाइड करते हैं कि किसी भी फैक्ट्री में या किसी भी प्रोडक्ट के लिए हमें कैसे काम करना है कि हमारी एनर्जी जो है कम से कम लगे, उसका हम मैक्सिमम यूज कर सकें और हमारा कॉस्ट भी कम आए, हमारा खर्चा भी कम आए, सब कॉस्ट भी कम आए। तो इसके लिए एनर्जी पॉलिसी निर्धारित की गई थी। तो इसके अंतर्गत क्या क्या आता है इसको देखते हैं। देखिए एनर्जी पॉलिसी जो था उसके अंतर्गत आपका यहाँ पे है एनर्जी पॉलिसी का जो अर्थ होता है वह प्रबंधकों को गाइड करना। ध्यान से सुनिएगा, एनर्जी पॉलिसी का जो अर्थ होता है वो काम होता है प्रबंधकों को गाइड करना, जिसके माध्यम से किसी भी प्रोडक्ट के गुणवत्ता तथा उस पर किए जा रहे प्रक्रियाएं तथा उसके उद्देश्य की जानकारी मिलती है। देखिए एनर्जी पॉलिसी का मतलब क्या होता है, प्रबंधकों को एक तरह से गाइड करना। और गाइड क्या किया जाता है, जब हम उनको गाइड करेंगे कि किसी भी प्रोडक्ट को कैसे बनाना है कि उसमें एनर्जी कम लगे और हमारा प्रॉफिट ज़्यादा हो, तो उससे क्या होगा, प्रोडक्ट की गुणवत्ता पे भी ध्यान दिया जाता है और उसके उद्देश्य के बारे में भी हमें जानकारियाँ मिलती है। तो एनर्जी पॉलिसी का मतलब यही हो गया एक प्रकार से प्रबंधकों को गाइड करना। ओके, नेक्स्ट आपका आता है Objective of Energy पॉलिसी, मतलब ऊर्जा नीति की जो कुछ भी आपके ऑब्जेक्टिव्स हैं उसको देखते हैं। एनर्जी पॉलिसी के जो कुछ भी ऑब्जेक्टिव हैं, जो कुछ भी उद्देश्य हैं, अब हम इसको देखते हैं। देखिए सबसे पहला उद्देश्य इसका है एनर्जी पॉलिसी का कि फैक्ट्री के प्लानिंग को सही तरीके से व्यवस्थित करना। देखिए जो एनर्जी पॉलिसी होता है इसका मतलब हमने क्या बताया, इसका मतलब आपका यहाँ से निकलेगा प्रबंधकों को गाइड करना। मतलब प्रबंधकों को गाइड करेंगे तो उसका ऑब्जेक्टिव जो आएगा वो प्रबंधकों को लेकर ही तो किया जाएगा, जो मैनेजर्स रहेंगे उनको लेकर ही तो किया जाएगा। तो एक प्रकार से यह ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजर हो जाएगा। तो वही है कि फैक्ट्री का जो कुछ भी योजना रहे उसको हम किस प्रकार से व्यवस्थित करते हैं, किस प्रकार से उसको हम चलाते हैं, ये होता है इसका फर्स्ट ऑब्जेक्टिव। एनर्जी पॉलिसी का यह आपका फर्स्ट ऑब्जेक्टिव होता है। देखिए आपको ऐसे पढ़ाया जा रहा है, आप अपना नोट्स बना सकते हैं। इसके पहले आपको हमने फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट करा दिया है, उसका लेक्चर्स चैनल पे अवेलेबल है, Energy Conservation नाम से प्लेलिस्ट है, उसको ओपन करके आप लोग वीडियो देख लीजिएगा। साथ ही साथ कम्युनिकेशन स्किल सेकंड का भी लेक्चर्स अवेलेबल हो चुका है, उसको भी आप लोग जाके प्लेलिस्ट से ओपन करके वीडियोस देख लीजिएगा। बाकी जितने भी सब्जेक्ट आपके हैं आप प्लेलिस्ट एक बार ओपन कीजिएगा, जितने भी सब्जेक्ट आप लोगों के होंगे आप लोग देख के पढ़ लीजिएगा। ओके, सेकंड ये कहता है इसमें कि जितनी भी योजनाएं विकसित हो रही हैं उसके उपयोग की क्षमता को बढ़ावा देना। जो एनर्जी पॉलिसी का सेकंड ऑब्जेक्टिव है उसका कहने का ये मतलब है, मान लीजिए जितनी भी योजनाएं या परियोजनाएं आपके क्षेत्र में विकसित की जा रही हैं, जितनी भी योजनाएं या परियोजनाएं आपके क्षेत्र में विकसित की जा रही हैं उसका हम सही से उपयोग करें और उसको और अधिक बढ़ावा दें। अगर हानि हो रहा है तो उसको पीछे छोड़ दें, उसको बंद कर दें। अगर देखें कि काम हमारा आगे बढ़ रहा है तो उसको अधिक से अधिक बढ़ावा दें, जिससे समाज का विकास हो, पूरे देश का विकास हो, लोगों का विकास हो। तो ये हो गया इसका सेकेंड ऑब्जेक्टिव। बात आती है इसके थर्ड ऑब्जेक्टिव की। तो जो इसका थर्ड ऑब्जेक्टिव है वो कहता है कि अगर किसी भी कार्य के लिए योजना बनाई जा रही है तो उससे निश्चित रूप से पूरा करना, तो उससे निश्चित रूप से पूरा करना, यहाँ उससे निश्चित रूप से पूरा करना। कुछ लोग ऐसा करते हैं कि आज प्लान करते हैं, कहते हैं कि कल हमें दस प्रोडक्ट बना लेना है, दस प्रोडक्ट हमें बना लेना है, लेकिन वो क्या करते हैं, प्लान करते ही रह जाते हैं, करते ही रह जाते हैं, ना उनका विकास हो पाता है, ना उनके वर्कर्स जो होते हैं, सदस्य काम वाले होते हैं, उनका भी विकास नहीं हो पाता। तो इस बीच एनर्जी पॉलिसी की आवश्यकता पड़ती है। तो इसके जो बी ई ई एक आपका होता है रेगुलेशन होता है, स्टैंडर्ड्स एंड लेबलिंग रेगुलेशन होता है, तो उसके अंतर्गत इसमें आपका एग्रीमेंट कराया जाता है कि जो कुछ आप प्लान करें उसको निश्चित रूप से टाइम से उसको पूरा कर दें। तो ये होता है आपका सेकंड ऑब्जेक्टिव एनर्जी पॉलिसी का। फोर्थ जो है ऊर्जा हानि को पहचान कर उसे कम करना। जो Energy Manager होता है, हमने बताया पहले ही कि जो आपका गाइड करने का काम करता है वह प्रबंधक को, वह एनर्जी पॉलिसी कहलाता है। तो एनर्जी पॉलिसी के अंतर्गत मैनेजर ही आएगा। तो वो क्या करता है, अगर कहीं पे भी एनर्जी लॉसेस हो रही हैं तो उसको पहचानेगा, उसको चेक करेगा। अब पहचानेगा कैसे, अनेक प्रकार के जाएगा, उसका जनगणना करेगा, उसकी चेकिंग करेगा, देखेगा यहाँ पे इतने फ्रैक्शन लॉसेस हो रही हैं, इतना घर्षण हानियाँ हो रही हैं, उसको चेक करेगा, उसमें ऊर्जा की हानि कितनी हो रही है उसको चेक करके उसको पहचान के उसको कम करने का काम करेगा। तो ये भी एनर्जी पॉलिसी का एक उद्देश्य होता है। नेक्स्ट पॉइंट नंबर फाइव आपका कहता है कि किसी भी फैक्ट्री में जितने भी सदस्यों की भागीदारी हो उसे पूरा करने के लिए छोटे-छोटे समूहों को विकसित करना। देखिए, मान लीजिए किसी भी फैक्ट्री में आप लोग काम कर रहे हैं तो ऐसा तो है नहीं कि आप लोग अकेले काम करेंगे, अकेले तो आप लोग करेंगे नहीं, आपके साथ दो चार दस पंद्रह बीस आदमी तो ज़रूर रहेंगे। तो वो लोग क्या करते हैं, सबकी एक हिस्सेदारी रहती है, सबको समान रूप से भागीदारी मिला रहता है। अगर कहीं पे उनकी संख्या मान लीजिए बीस से तीस लोग हो गए हैं और उनको एक साथ मैनेज नहीं कर पाते हम लोग, तो हम लोग क्या करेंगे कि उनके उनको छोटे-छोटे समूहों में हम लोग बांट देंगे। उसके बाद उनको कह देंगे दस लोग, पाँच लोगों को अलग काम दे देंगे, पाँच लोगों को अलग काम दे देंगे, सबको अलग-अलग काम दे दिया जाएगा। इससे काम भी आपका जल्दी होगा और आपका विकास भी जल्दी हो जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको Energy Management के बारे में टोटल समझ में आ गया होगा। साथ ही साथ आपको एनर्जी पॉलिसी के बारे में भी समझ में आया होगा, एनर्जी पॉलिसी के ऑब्जेक्टिव्स क्या-क्या हैं ये सब भी आपको समझ में आया होगा। आप लोगों से हमारी रिक्वेस्ट यही रहेगी बार बार कि आप लोग अपने नोट्स को कंप्लीट करते रहें। ये आपका ऐसा नोट्स इससे बनेगा, इसको खुद हमने पाँच छः बुक्स को मिक्स करके वहाँ से इम्पोर्टेंट लाइंस को लिख के यहाँ पे कॉपी किया है। इससे कोई भी स्ट्राइक वगैरह की कोई भी अब टेंशन नहीं है। पहले तो चैनल पे स्ट्राइक आ गई थी, लेकिन इस वजह से बहुत सारा लॉसेस भी हुआ है। लेकिन अब हम कुछ अलग तरीके से आपको डिज़ाइन करना चाहते हैं आपके लिए नोट्स। सो आप लोग अच्छे से अपने नोट्स को यहाँ से देख के बना लीजिए, क्योंकि आने वाले टाइम में यही सब नोट्स जो हमारे हैं जब कंप्लीट कर लिए जाएंगे तो आप ही लोगों को पेड के रूप में दिया जाएगा। तब तक आप लोग अपना सेमेस्टर कंप्लीट कर चुके होंगे। आपके जो पीछे आ रहे हैं स्टूडेंट उनके लिए वह पेड में रहेगा, इसलिए हम आपको पहले से बता रहे हैं, आप लोग नोट्स अपना कंप्लीट करते हुए ज़रूर चलिएगा, बाद में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तीन चार किताबों का मिक्स करके यह नोट्स बनाया जा रहा है, इसको आप लोग ज़रूर कंप्लीट करें। जो लोग कहते हैं अपने चैनल पे कि हमने दूसरे का कॉपी किया, लोग उनका कॉपी किए, तो उनको हम ये बताना चाहते हैं वो लोग खुद कॉपी करते हैं। हमने इतना पीडीएफ डाला, हमारा लोगों ने कॉपी किया था, स्ट्राइक आई हमारे पे। क्योंकि जानते हैं क्यों? क्योंकि हमारे जितने भी पीडीएफ्स होते थे उस पर AKC TECHNICAL CLASSES का लोगो लगा रहता था, AKC TECHNICAL CLASSES का लोगो लगा रहता। लोगों ने हमारा कॉपी किया और इस वजह से हम पकड़े भी गए। इस वजह से अब आपके लिए हम कोई भी पीडीएफ प्रोवाइड नहीं कर पाते हैं। पहले आपको हम हमेशा पीडीएफ प्रोवाइड कर देते थे, ना कोई चार्ज होता था ना कोई कुछ होता था, लेकिन लोगों ने हमारा कॉपी पेस्ट करके अपने चैनल पे डाला, जिससे पकड़ में आया AKC TECHNICAL CLASSES. तो इस वजह से हमारे ऊपर स्ट्राइक आई, हमारे चैनल्स पे बैन वगैरह के भी आदेश आते रहे, लेकिन कुछ नहीं, हमने दो तीन दिन तक शांत रहा। उसको जो कुछ भी करना था उनसे हमने बातचीत करके सब कुछ समझौता करके फिर से हमने अपना स्टार्ट कर दिया है। सो एक ही गलती उसमें हो गई कि अब आपको पीडीएफ्स नहीं मिल पाएंगी, बस यही उसमें उन लोगों का कहना यही था कि पीडीएफ्स आप प्रोवाइड नहीं करेंगे, क्योंकि उन लोग ये कहते थे कि अगर आठ में से पाँच चैनल पर अगर हम चेक करते थे तो आपका AKC TECHNICAL CLASSES का पीडीएफ कहीं ना कहीं ज़रूर मिल जाता था। सो इस वजह से स्ट्राइक आई हुई थी, इसलिए आपको हम पीडीएफ प्रोवाइड नहीं कर पाते हैं। नहीं तो तीन साल से हमेशा आपको हम फ्री में पीडीएफ प्रोवाइड करते थे, आप लोगों को भी पता होगा अगर आप शुरू से हमारे चैनल पर ज्वाइन होंगे तो। उसके बाद भी हम आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज अब वीडियोज़ के माध्यम से दे देते हैं, पीडीएफ आपको हम नहीं देते हैं। चलिए ठीक है, हम अपना स्टडी इधर देखते हैं। तो आपको एनर्जी पॉलिसी के बारे में समझ में आ गया होगा, एनर्जी पॉलिसी क्या होती है, इसके ऑब्जेक्टिव्स के बारे में आपको समझ में आ गया होगा। अब हम बताते हैं आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ Energy Manager. जो Energy Manager होते हैं उनके क्या क्या उत्तरदायित्व होते हैं, इसको समझते हैं। देखिए, Energy Manager का बहुत सारा काम होता है, तो उनके अलग अलग उत्तरदायित्व भी होते हैं। तो फर्स्ट आपका है कि किसी भी कार्य के लिए ऊर्जा मूल्य को कम करने के लिए योजना बनाना, उसको लागू करना, फिर उसका विवरण प्रबंधन को देना। देखिए, ऐसा तो है नहीं कि जो एनर्जी का एनर्जी होती है हंड्रेड परसेंटेज होती है, ये सब नहीं होता है। कहीं ना कहीं लॉसेस आपका एनवायरनमेंट में ज़रूर होता रहता है। तो वही सिस्टम यहाँ पे भी है कि जो भी आपकी एनर्जी किसी काम के लिए यूज की जा रही है उसको हम कितना कम से कम रेट में उपलब्ध कराएं, उसके लिए हम कि, कितने प्रकार से योजना बनाएं। जब योजना हम कंप्लीट कर लेते हैं, अगर वो सब कुछ सही रहता है, उसको लागू भी कर देते हैं, तो जो जो आपका मेन प्रबंधन, जो मेन अधिकारी होता है उसके पास इसका टोटल विवरण सेंड करना काम होता है किसका, Energy Manager का।
सेकंड आपका इसमें कहता है कि जिस भी उपकरण पर काम कर रहे हो उसके दक्षता की जांच करना, उसके स्टैंडर्डाइजेशन एवं अन्य उपकरणों से तुलना करना। अब आप, आप ही मान लीजिए अपना कोई भी काम करते हैं, मान लीजिए दस सब्जेक्ट आपको पढ़ना है, छः सब्जेक्ट आपको पढ़ना है, तो आपका एक या दो सब्जेक्ट बहुत सही रहता है, एक या दो सब्जेक्ट आपका बहुत सही रहेगा और बहुत सब्जेक्ट ख़राब भी होते हैं। तो आप कंपेयर करते हैं कि हमारा ये सब्जेक्ट सही क्यों नहीं है। तो उसी प्रकार से इसमें भी होता है कि किसी भी प्रोडक्ट पे अगर आप काम कर रहे हैं, किसी भी उपकरण को लेकर अगर आप काम कर रहे हैं, तो उसका स्टैंडर्डाइजेशन करना, मतलब उसका मानकीकरण करके उसकी अन्य उपकरणों से तुलना करना कि वह अधिक काम क्यों कर रहा है, उसका प्रोडक्ट सही से काम क्यों कर रहा है, मेरा प्रोडक्ट सही से काम क्यों नहीं कर रहा है, तो इसकी कंपेयर की जाती है। ये सब काम करते हैं Energy Manager, इनकी यह इनकी यह रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। थर्ड पॉइंट आपका इसमें कर रहा है कि काम कर रहे सभी सदस्यों के लिए प्रशिक्षण का निर्धारण करना। काम कर रहे सभी सदस्यों के लिए प्रशिक्षण का निर्धारण करना। अब आप लोग कहते हैं, जब आपको आप लोग कहते हैं जब हमें जॉब मिल जाएगी तो हमारी तीन चार पाँच छः महीने की ट्रेनिंग होगी। तो ट्रेनिंग में आपको क्या किया जाता है, सिखाया जाता है कि हमें आगे अपना काम करना कैसे है, कैसे नहीं करना है। तो उसी प्रकार से इसमें भी होता है, जितने भी कंपनी में आपके अंडर में व्यक्ति काम करते हैं तो उनको प्रशिक्षण करने के लिए उनका टाइम टेबल निर्धारित किया जाता है। तो ये सब काम, इन सब उत्तरदायित्व किसका होता है, Energy Manager का। फोर पॉइंट इसमें कह रहा है कि ऊर्जा की गणना करने के लिए बाहर से कर्मचारियों को भी बुलाना। देखिए ऐसा तो होगा नहीं कि अगर आपको ट्रेनिंग मिली है कि आपको बंदूक चलानी है, आपको केवल बंदूक चलानी है, तो आप सब काम थोड़ी ना कर पाएंगे। जैसे कि अगर पुलिस भर्ती की बात करें तो वहाँ पे ड्राइवर अलग काम करता है, सबका काम अलग होता है, खाना बनाने वाला अलग काम होता है, लेकिन सब कैटेगरी किसके आते हैं, पुलिस में ही आते हैं। तो उसी प्रकार से यहाँ पे भी जितने काम होते हैं सबके लिए अलग अलग कर्मचारी निर्धारित किए जाते हैं। कोई एक प्रोडक्ट को पैक करता है, कोई प्रोडक्ट को बनाता है। तो इसके लिए जो ऊर्जा की जितना खपत होती है, जितना ऊर्जा लॉसेस होता है, जितना ऊर्जा उपयोग किया जाता है, इन सबकी गणना के लिए बाहर से कर्मचारियों को भी बुलाना पड़ता है। इसको बुलाने के लिए जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो होती है किसकी, Energy Manager की। फिफ्थ पॉइंट जो है इस, इन्होंने ये बताया था कि काम करने के बाद प्रोडक्ट में लगाए गए सेवाओं, बिजली क्रियाकलापों में लगी हुई ऊर्जा खपत की गणना करना। मतलब जो भी काम आप किए हैं उसमें जितने भी बिजली की खपत हुई है, जितना एनर्जी लॉसेस हुआ है, जितना आपका खर्चा आया है, उन सब के गणना के लिए बाहर से बुलाए जाते हैं कर्मचारी, और वही सब ये काम देखते हैं कितनी बिजली लगी है, कितने कितने उस पर ऑपरेशंस किए गए हैं, कितने क्रियाएँ हुई हैं, कितने उसमें हमारा खर्च लगा है, कितना काम हुआ है, कितना काम नहीं हुआ है। तो इन सब के लिए जो मेन उत्तरदायित्व होता है वो होता है कौन, Energy Manager. तो Energy Manager के सभी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, इसको हमने आपको बता दिया Energy Manager की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़। इसके बाद आपको यहाँ पे पहले बता दिया एनर्जी पॉलिसी का। सबसे पहले आप लोग एनर्जी पॉलिसी के बारे में लिखेंगे, एनर्जी पॉलिसी के बारे में लिखेंगे, फिर Objective of Energy पॉलिसी लिखेंगे, उसके बाद आप लिखेंगे responsibility of energy manager. Okay, तो यहाँ तक आपका ये हो गया। अब आपका टॉपिक आता है।
यहाँ नेक्स्ट टॉपिक जो आपका आता है वो आता है ड्यूटी ऑफ Energy Manager. देखिए अभी तक आपने पढ़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में, किसके बारे में पढ़ा? अभी आपने पढ़ा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के बारे में, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के बारे में आपने पढ़ा Energy Manager के। अब हम उसके ड्यूटी को देखते हैं, क्या क्या वह काम करता है, उसका क्या क्या उत्तरदायित्व के बाद कार्य करने की क्या क्षमता होती है। अब हम इसको देखेंगे। आप लोग नोट्स बनाते रहिए, हमारी रिक्वेस्ट आप लोगों से बार बार है। अगर आप लोग इस नोट्स को लिख सकते हैं, लिख लेते हैं ना, ना तो यह आपको किसी बुक में मिलेगा, आप बुक में ढूंढते रह जाएंगे, आप लोग ऐसा नोट्स नहीं पाएंगे। इसको हमने खुद से डिज़ाइन किया है, आप लोग इसको खुद लिख सकते हैं। चाहे आपका, आपको ना तो विद्या क्वेश्चन बैंक लेने की आवश्यकता होगी, ना को आपको गोल्ड लेने की आवश्यकता पड़ेगी, अगर आप नोट्स अपना यहाँ से कंप्लीट करते हैं तो। आगे देखते हैं, इसमें देखना क्या था, इसमें देखना था आपके ड्यूटी, ड्यूटी तो देख रहे थे आपको, ये है ड्यूटीज ऑफ ईएम मतलब Energy Manager. Energy Manager का ड्यूटी क्या है? देखिए Energy Manager का जो ड्यूटी होता है वो क्या करता है कि एनर्जी खपत की गणना करने वाले सदस्यों की सहायता करनी चाहिए। अभी अभी हमने आपको उत्तरदायित्व के बारे में बताया Energy Management का, वही काम आप लोग इसमें भी लिख देंगे तब भी आपको पूरा नंबर दिया जाएगा। तो हमने बताया क्या, ऊर्जा की खपत जितनी होती है उसकी गणना करने के लिए हमें बाहर से कर्मचारियों को बुलाना पड़ता है। तो वो जो आते हैं बाहर से कर्मचारी गणना करते हैं, उनकी सहायता करना होता है Energy Management का काम। Energy Manager का काम जो होता है उनकी सहायता करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है उपकरणों का मानकीकरण करके उसका विवरण बीईई के पास भेजना। जो भी उपकरण आपके यूज किए जाते हैं उसका स्टैंडर्डाइजेशन होता है, एक स्टैंडर्ड लेवल पे होता है। अब जैसे कि बड़ी बड़ी कंपनियां हैं आपकी, एडिडास मान लीजिए, एडिडास मान लीजिए आप लोग, एप्पल मान लीजिए, सब क्यों आखिर अपने प्रोडक्ट को लॉन्च करते हैं, इनका रेट महंगा रहता है, क्योंकि इनका एक अलग स्टैंडर्ड बन चुका है और वैसी सब कंपनियां नहीं बना पाती हैं। लोगों का एक अलग स्टैंडर्ड होना चाहिए तभी वो आगे कुछ कर पाएगा। इसी प्रकार से जितने भी उपकरण किसी भी कंपनी में यूज किए जाते हैं उसमें एनर्जी कितनी खपत हो रही है उसका स्टैंडर्डाइजेशन किया जाता है, उसका मानकीकरण किया जाता है और एक मेन बोर्ड होता है जिसे बोलते हैं बीईई, इसी के पास उसको समय से भेजा जाता है। अब थोड़ा सा यहाँ पे बी डबल ई के बारे में भी देख लेते हैं कि आखिर बीईई क्या होता है। जो तो यहाँ पे बीईई का मतलब होता है bureau of energy efficiency, bureau of energy efficiency. इनका काम यही होता है कि ये आपका एक टाइप का बोर्ड की तरफ होता है, बोर्ड की तरह यह होता है। जैसे होता नहीं है आपका, अगर आप डिप्लोमा कर रहे हैं तो आपका मेन बोर्ड बीटीई बोर्ड है। इसी प्रकार से एनर्जी का यहाँ सब कुछ गणना वगैरह किया जाता है। यहाँ से स्टार स्टार जो आपकी स्टार रेटिंग होती है उसके माध्यम की जानकारी भी यहीं से मिलती है। और इसकी स्थापना शायद मार्च 2001 में की गई थी। तो बी डबल ई जो है आपके सिलेबस में है आगे, उसको हम बताएंगे आगे कि क्या होता है क्या नहीं होता है। तो जो कुछ भी किसी भी प्रोडक्ट का स्टैंडर्डाइजेशन किया जाता है तो उसका विवरण बी डबल ई के पास टाइम पे भेजना, ये सब होता है duty of energy management manager का। ओके, नेक्स्ट आपका इसमें कह रहा है कि ऊर्जा का सकुशल उपयोग के लिए कर्मचारियों को प्रशिक्षित करना, जितने भी एनर्जी हैं उसका कहीं अधिक हानि ना हो, ऊर्जा का सही टाइम से सही जगह यूज हो, इन सब के लिए जितने उसके कर्मचारी काम करते हैं उन सबको प्रशिक्षण देने का काम होता है Energy Manager का। नेक्स्ट है ऊर्जा संरक्षण के क्षेत्र में अनुसंधान व विकास को आगे की तरफ ले जाना। ऊर्जा संरक्षण का अगर विकास करना चाहते हैं औद्योगिक क्षेत्र में, उसको आगे बढ़ ले जाने के लिए भी Energy Manager का ही काम पड़ता है। तो ये हो गया आपका ड्यूटी ऑफ Energy Manager. ये सब यूनि मैनेजर का कर्तव्य है, यूनि मैनेजर का यह कार्य है, Energy Manager का यह काम होता है, ड्यूटी ऑफ Energy Manager. इसके बाद आपका यहाँ पे आता है principle of energy management. Principle of energy management. देखिए Energy Management का कुछ ना कुछ अब प्रिंसिपल भी होता होगा, आखिर इसका क्या क्या सिद्धांत है इसको समझते हैं। आप लोग नोट्स बनाते रहिए, बार बार ही हमें याद आ रहा है, आप लोग नोट्स अपना ज़रूर बना लीजिए। हम होता तो हम नोट्स प्रोवाइड कर देते हैं, लेकिन अभी हमारे तरफ से जो कुछ भी आता है उसको हम लिखते हैं, दो तीन बार उसको कंप्लीट करते हैं, उसके बाद आपका नोट्स रेडी कराया जा रहा है। लेकिन शायद आप लोगों के लिए अवेलेबल ना हो पाए, आने वाले जो आपके पीछे जूनियर्स हैं उनके लिए वह नोट्स प्रोवाइड किया जाएगा, आप लोगों के लिए नहीं। आप लोग बस वीडियो देख के अपना नोट्स बनाइएगा। बस आप लोग हमारे साथ अगर जुड़े रहते हैं तो आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज भी हम टाइम से प्रोवाइड कर देंगे, एग्जाम टाइम में करते भी हैं। आपका मैकेनिकल इंजीनियरिंग का सब कुछ चलाया जा रहा है चैनल पे, आप लोग अपने दोस्तों के पास सभी दोस्तों को बता दीजिए चैनल के बारे में। स्ट्राइक आने के बाद भी आप लोगों का हम सेवा कर रहे हैं, तो आप लोग भी सपोर्ट कीजिए, ठीक है ना। तो देखिए Energy Management का जो सिद्धांत होता है इसमें क्या है, इसमें है जितने भी ऊर्जा मिल रही है उसका अधिकतम उपयोग किया जाना चाहिए। अब देखिए इसका मेन जो सिद्धांत था वो ये था कि अगर आपको 10 किलो कैलोरी उष्मा मिल रही है, 10 किलो कैलोरी मिल रही है, तो इसका हम लगभग 99%, 99.9% यूज कर लें, क्योंकि जितना कम एनर्जी लॉस होगा हमें उतनी ही अधिक दक्षता मिलेगी। अगर एनर्जी लॉस कम होगी तो हमें उतनी ही अधिक दक्षता मिलेगी, ठीक है। अब ऊर्जा दक्षता क्या होता है इसके बारे में भी आगे आपके सिलेबस में है, उसके बातचीत हम करेंगे। तो जितनी भी एनर्जी हमें मिले उसका अधिक से अधिक हम यूज करें, उसको अधिक से अधिक यूटिलाइज करें, बिना मतलब का एनर्जी को इधर उधर ना खर्च करें। तो ये काम होता है किसका, Energy Management का यह सिद्धांत होता है। सेकंड होता है ऊर्जा में हो रही हानियों को कम करना। जहाँ तक हो सके ऊर्जा के किसी भी प्रकार के लॉसेस हो उसको कम से कम कर दें, वहाँ पे उसको हम किसी तरह से डिज़ाइन करें कि एनर्जी लॉसेस कम से कम हो। ये काम होता है प्रिंसिपल मैनेजमेंट में। नेक्स्ट कहता है रिसाइकलिंग प्रोसेस के माध्यम से ऊर्जा का पुनः उपयोग करना। देखिए कुछ आपके नवीकरणीय ऊर्जा होते हैं, ध्यान से सुनिए, यहाँ पे नीचे आपको बता रहे हैं कुछ आपके नवीकरणीय ऊर्जा होते हैं। आपने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा होगा रिन्यूएबल एंड नॉन रिन्यूएबल ऊर्जा के बारे में। तो नवीकीय नवीकरणीय ऊर्जा जिन्हें हम फिर पुनः प्राप्त कर सकते हैं। तो एनर्जी में कुछ इसी प्रकार से है, आपको पता ही होगा, एनर्जी को ना आप लॉस कर सकते हैं ना उसको जनरेट कर सकते हैं, उसका एक दूसरे से ट्रांसफॉर्मेशन होता है। वो उसी प्रकार से इसमें भी है रिसाइकलिंग प्रोसेस। जैसे कि मान लीजिए अगर आप लोग कोयला लकड़ी जला देते हैं तो अब पूरी तरह से जल जाता है कोयला, तो कोयला बन जाता है, तो उसका हम फिर उसको क्या करते हैं, यूज करते हैं अपने में, तो वह रिसाइकलिंग प्रोसेस के अंतर्गत आता है। तो इसी प्रकार से रिसाइकलिंग प्रोसेस के माध्यम से जो ऊर्जा हमें यूज करने लायक रहे उस ऊर्जा का हम पुनः यूज करें अपने काम की तरफ, उसको हम आगे बढ़ाएँ। नेक्स्ट पॉइंट आपका इसमें कहता है प्रिंसिपल जो है Energy Management का, उसमें ये होता है कि आपका काम के लिए उपयोग में लाई जा रही ऊर्जा का मूल्य कम से कम करने का सिद्धांत। देखिए Energy Management का जो नेक्स्ट प्रिंसिपल है उसमें यह होता है जितने भी एनर्जी हमारे काम में लाई जा रही हो उसका जहाँ तक हो सके उसका रेट कम से कम हो, जिससे हमें अधिक से अधिक लाभ प्राप्त हो सके। तो ये था आपका प्रिंसिपल ऑफ Energy Management. तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, आज के लिए यहीं तक रहने देते हैं। अब आप लोगों से हमारी यही एक रिक्वेस्ट है, आप लोग Telegram को ज़रूर ज्वाइन किए रहें। Telegram पे आपको हमेशा नए नए नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। साथ ही साथ आप लोग हमें Instagram पे फॉलो ज़रूर कर लीजिए। Instagram पे कोई भी इंफॉर्मेशन होती है इसकी स्टोरी पहले लगा दी जाती है, Instagram पे फॉलो कर लें। इसके साथ ही साथ आप लोग चैनल पे अगर पहली बार विजिट किए होंगे तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। इसी प्रकार डेली आपको वीडियोज़ मिलते रहते हैं हमारे चैनल पे, जिस भी सब्जेक्ट का हो पाता है टाइम निकाल कर आपके लिए स्पेशली वीडियो प्रोवाइड करते हैं, अपना हंड्रेड परसेंट आपके लिए देना चाहते हैं। अब आपके ऊपर है आप लोग क्या करते हैं, आप लोग पढ़ते कैसे हैं, नोट्स कैसे बनाते हैं, सब तो अब आपके ऊपर है। हमारा काम है पढ़ाना, आपको समझाना, गाइड करना, हम आपको इतना बता सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही था, मिलेंगे आपसे हम अब नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद।